गौहत्या के संबंध में इलाहाबाद उच्च न्यायालय का निर्णय स्वागत योग्य है। एक लंबे समय से हिंदू समाज मांग करता आया है, गौ माता को राष्ट्रीय प्राणी घोषित किया जाना चाहिए। माननीय उच्च न्यायालय ने हिंदू समाज की इस मांग को न केवल स्वीकृति प्रदान की है, अपितु इसको बल प्रदान करते हुए केंद्र सरकार से अपेक्षा की है कि वो गौ माता को राष्ट्रीय प्राणी घोषित किया जाने की दिशा में आवश्यक कदम उठाए। आखिर भारत में गौ हत्या क्यों की जाती है? सिर्फ इसलिए ना कि हिंदू आस्थाओं पर चोट पहुंचानी है। माननीय उच्च न्यायालय ने एक महत्वपूर्ण बात और कही है इस निर्णय में कि अगर किसी की आस्थाओं पर चोट पहुंचती है तो इससे देश कमजोर होता है। एक लंबे समय से निरंतर इस देश के हिंदू समाज की आस्थाओं पर चोट की जाती है। ये चोट की जाती है मिशनरियों के द्वारा, जिहादियों के द्वारा और टूल किट गैंग के द्वारा। उन्हें समझ में आना चाहिए, वे केवल हिंदू समाज का अपमानित नहीं करते, अपितु देश को कमजोर करने का पाप भी करते हैं। अब इस निर्णय को ध्यान में रखते हुए उन्हें अपने इन सब कामों से बाज आना चाहिए और हिंदू समाज की आस्थाओं का अपमान अब स्वीकार नहीं हो सकता। स्वयं न्यायपालिका भी इस पक्ष में खड़ी है और विश्व हिंदू परिषद केंद्र सरकार से भी अपील करती है कि गौ माता को राष्ट्रीय प्राणी घोषित करने के लिए जो भी आवश्यक उपाय हों अति शीघ्र लें।